बॉलिवुड अभीनेता सेफ अली खान और उनकी दूसरी बेगम करीना कापूर खान जल्द ही अपने दूसरे बच्चे का स्वागत करने वाले हैं। सेफ और करीना अपने बेटे तैमूर अली खान के साथ हिंदिनों पटोदी पैलेस में रुके हुए हैं। बीदे दिनों सेफ अली खान की नीजी जिन्दिगी सुर्खियों में चाही रही। सारा का नाम ड्रग्स केस में फसने के बाद सेफ की नराजगी की खबरों ने भी जोर पकड़ा था। कहा गया कि इस पूरे विवाद के चलते सेफ अपनी पहली पतनी अमरिता सिंग और बेटी सारा से खासे नाराज है। पटोदी खानदान में आये इसी तूफान के बाद सोशल मीडिया पर सेफ अली खान की दूसरी शादी की तस्वीर जबरदस्त वाइरल हो रही है। इस तस्वीर में सेफ अपनी दूसरी बेगम करीना कपूर खान, अम्वी शर्मीला जैगोर, दोनों बहने सोहा और सबा के साथ दिख रहे हैं। इस तस्वीर को खास बनाता है इसमें सारा और इब्राहिम का साथ दिखना। साल 2012 में जब सेफ ने करीना संग ने कहा किया था, उस वक्त सारा की उम्र 17 साल थी, जबकी इब्राहिम की उम्र 11 साल थी। पीले रंग के लहंगे में सारा बेहत खुबसूरत दिख रही थी, तो शेरवानी पहने इब्राहिम भी काफी क्यूट लग रहे थे। सबसे खास रहा था, इस शादी के लिए सारा को अमरिता सिंग का तयार करना। सैफ और अमरिता का रिष्टा शादी की 13 साल बाद बेहत कड़वे मोड पर आकर टूटा था। लेकिन जब सैफ करीना संग दूसरा निकाह करने जा रहे थे, तब उनके बीच की तलखी काफी हद तक खत्म हो चुकी थी। मौके पर वो असहज महसूस कर रही होंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। मेरी मा ने पापा की शादी पर मुझे भेशते हुए काहा था कि वहां अच्छा समय बिताओ और अपने पिता के लिए वहां रहो। यही नहीं, उसी शो में सैफ ने भी एक खुलासा किया था कि जिस दिन वो करीना से शादी करने जा रहे थे, तब उन्होंने अमरिता सिंग को एक चिट्थी भी लिखी थी, जिसमें उन्होंने अमरिता को आगे की जिंदिगी के लिए शुब कामनाय दी थी, और वो लेटर उन्होंने करीना को भी पढ़ाया था, आपको बता दें कि करीना कपूर खान भी अपनी शादी को लेकर ये खुलासा कर चुकी है, कि जब वो सैफ से शादी करने जा रही थी, तब हर कोई उन्हें मना करता था, वैसे करीना को इबराहिम और सारा दोनों ने ही खुले दिल से अपनाया, सारा तो करीना के साथ दोस्ती का रिष्टा भी शेयर करती है, वीरो रिपोर्ट E24. अजीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर, तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रही हमारे साथ और देखते रही है E24.